जो भी जहां से देख रहा होगा यह क्या चीज है बिरूर बताईएगा इसे क्या कर और अभी मैं अपने गाउं में हूँ बहुत दिना के बाद यार यहां आया हूँ और बहुत ही मज़ा रहा देखो पूरा हरा हरा चारो तरफ धान और खेत नजर आ रहे होंगे यह है और य यह है मारा गाम है और यह जो इधर सामने देख रहे हैं और इधर में देख सकते हैं आप बहुत सारे यह सब मकान बना हुआ है और यह सब यह सब पहले नहीं था अभी दूर साल पहले यह सब नहीं था तो जल्दी में यह सब बना है और यह दख लिए अब बताईएगा आपके गाउं में इसको क्या बोलते हैं जो भी जहां से देख रहा होगा यह क्या चीज है और कॉमेंट करके जरूर बताईएगा इधर भी पूरा आबादी मतलब चारों तरफ बहुत ज इसी तरीका के है वरना इस तर पूरा धान वगरा लगा हुआ रहता था तो अच्छा लगता था और देखने में तो अभी मैं अभी आपको देख और यह सब पेन आप देख सकते हैं उधर हो टोटल हमारा है और मैं आपको बताऊं यह इस पेन के बारे में आप लोग विखायं करते थे तो यह इसको आपको दिखाई दे रहा होगा उसके बाद यह काफी दूर है उसको भी अपको बाद में देखांगा और अधर आप डेख देखते हैं यह जू जमीन यह दिख रहे हैं यह भी हमारे चछा का है और काफी जमीन लेकिन इस से बारित नहीं हो तो इससे दूल 10 कि ласт haric high bank नहीं गया है इस में जो से उसना कुछ बोया जाता था फिलाद इस समें भी कुछ नहीं है श하면 कि यह बहुत गहरा है दोस्तों यह काफी गहरा है बहुत बड़ा भी है तो इसमें कभी सालों साल पानी मतलब सुकता नहीं इतना गढ़ा ही और यह जो अपरास्ता देख रहे तो इधर भी है यह बीश में बनाया गिया है पार होने के लिए बहुत दिकत होता था इसको बनाया गिया है अजय को अपर बनाया गिया है लुट जाए बनाया गिया है झाल बनाया गिया है अजय को अपरे पार बनाया गिया है मेरे गाउं का दोस्तों फाइनली यही है मेरे गाउं का आए यदर बना हुआ है इसी में जो क्रैश से मैंन से पत्थर निकलता तो ही हाइवा पार लोड़ होके जाता है एक माईन सीधर भी है इधर भी है इधर भी मुझस सारे माएन से पहाइम करैसर भी है वह सब मैं आपको देखान और यही मेरा बंदगा है और सामने में आपको उधर मेरा गाउं नजर आ रहा होगा तो फिलाल दोस्तों वीडियो को खतम करते हैं आप फिर मिलते हैं नए वीडियो में और यह हमारे गाउं का बगडंडी आप देख लो इस तरह का है और मैं आपको देखा हूं तो यह मेरे गाउं को बगल का एक काउ है पहले यहां पर मकान वगरा दुचार घर थे अभी काफी बन गया आने के बाद तो पुरा चेंजीन नजर आने लगा यार को जो है और असल यह कीब बहुत जिनों के बाद मैं आया हूँ और तो यहां पर उस तरह से दिख रहा है कि काफी चेंजीग दिख रहा है कि लगभग-दोसाल के बाद यहां आया हूं इसके वज़जासे चारों तरफ को बहुत चेंजिंग महसूस वह रहा है यह गाउं में दो चार घर थे लेकिन बहुत सारे घर बन गए और इधर भी इधर भी घर बन गए इधर भी बन गए पहले यहां पी